सुनो, आज आप काम पर जा रहे हो ना तो जल्दी घर आ जाना, मैं आपका इंतज़ार करूँगी।
अरे आदमी अपने टाइम से ही तो आएगा। काम जितना होगा उतना ही तो निपटा कर आएगा ना। ऐसे थोड़े ही चला आऊँगा।
अरे तुम्हारे काम का कोई टाइम होता है या नहीं? रोज नौ बजे निकल जाते हो और रात को सीधा दस बजे, ग्यारह बजे, बारह बजे आ जाते हो। ये कोई टाइम है आने का?
अरे तो अपना काम कर रहा हूँ ना, कोई गुलछर्रे थोड़े ही उड़ा रहा हूँ।
अच्छा तो तुम गुलछर्रे भी उड़ाओगे?
मैंने ऐसा तो नहीं कहा। चलो हटो, अब मुझे जाने दो, मुझे काम पर जाना है। जब देखो मुझे रोका टोका करती है। अरे बेटा सुनो। अरे अंकल जी नमस्ते, आप सुबह सुबह यहाँ कैसे आना हुआ? अरे बेटा, हम कुछ दिनों के लिए बाहर जा रहे हैं। हो सकता है कि हम दो तीन दिन में ही लौट कर आ जाएं या फिर शाम को ही आ जाए। मन लगा तो रुक जाएंगे, मन नहीं लगा तो आ जाएंगे। अब मैं ये कहने आया हूँ कि तुम दोनों पूरे घर का ध्यान रखना, समझे? और अगर कहीं जाना हो तो घर का ताला मार के बाहर से चले जाना, समझे? और चाबी जहां मैं बताऊंगा वहां छुपा कर जाना।
ठीक है अंकल जी, हम पूरे घर का ध्यान रखेंगे, आप आराम से घूम कर आइए, ठीक है?
हाँ अंकल जी, हम पूरे घर का ध्यान रखेंगे, आप आराम से जाइए और घूम कर आइए। ठीक है बेटा, मैं जा रहा हूँ, और आकर नीचे दरवाजा लगा लो। सुनो, मैं काम पे जा रहा हूँ, तुम अपना ध्यान रखना, ठीक है? और कोई दिक्कत होगी तो मुझे बता देना, मैं आ जाऊंगा।
अच्छा एक बात बताओ, जब मैं तुम्हें रोज बोलती हूँ कि जल्दी आ जाना और हो सके तो बीच में आ जाना, खाना बनाकर खिला दूंगी, मगर तब तो तुम मेरी बात सुनते नहीं हो। और अब अंकल जी घूमने जा रहे हैं तब तुम मुझे बोल रहे हो कि बीच में आ जाऊंगा। जब तुम रोज नहीं आ सकते तो आज कैसे आ जाओगे? बताओ, दो ना जवाब। है ही नहीं जवाब, दोगे क्या?
किस घड़ी में मैंने किससे शादी की होगी? जब देखो मुझ पे शक करती रहती है। अरे आदमी अपने काम से ही तो जा रहा है, किसी और काम से थोड़े ही। और तेरे को शक है तो तू भी चल।
मुझे तो कहीं नहीं जाना, जाओ ना काम पर जाओ, नौ बज गए हैं। और सुनो, मुझे पता है दस बजे से पहले तो तुम आने वाले नहीं हो, ठीक है? जाओ जाओ, तुम अपने ऑफिस जाओ।
अरे क्या हो गया, तू इतना मुंह लटका के क्यों बैठा है? अरे यार क्या बताऊं, मुझे ना टेंशन हो रही है।
अरे तुझे किस चीज़ की टेंशन है? तू तो मस्त वाला आदमी है, टेंशन फ्री रहता है हर वक्त। अब तो काम भी खत्म हो गया है, दस बजे तक पार्टी करेंगे और फिर उसके बाद तू घर चला जाना। तेरी बीवी पूछेगी तो बोल देना काम कर रहा था। <laughs> वैसे भी तो तू रोज उल्लू ही बनाता है ना उसको, आज फिर बना देना। अरे मैं रोज उसे उल्लू बनाता हूँ ये तो बात ठीक है, मगर आज हमारे मकान मालिक नहीं है ना घर पे, वो बेचारी अकेली कैसे वहाँ एडजस्ट कर रही होगी। सोच रहा हूँ कि घर जल्दी चला जाऊँ। अरे अगर आज तू घर चला गया ना तो उसको पता चल जाएगा कि तेरा काम तो छह बजे ही खत्म हो जाता है, तू तो सिर्फ दारू पार्टी करने के लिए हमारे पास दस बजे तक रुक जाता है। <laughs> तब क्या करेगा तू? बात तो तुम्हारी सही है, मगर मुझे उसकी भी तो चिंता हो रही है ना, वो क्या कर रही होगी। लगता है मुझे जाना ही पड़ेगा घर। एक बार उसे फोन करके पूछ लेता हूँ कि मकान मालिक आए कि नहीं। <laughs> ठीक है, जैसी तेरी मर्जी, फोन लगा ले, पूछ ले। अगर आए तो ठीक है, रुक जाना, नहीं आए तो कोई बात नहीं, तू चला जाना, बोल देना आज जल्दी काम खत्म हो गया था। <laughs> हेलो, हाँ मैं ये पूछ रहा था कि मकान मालिक कब आए थे? अरे क्या हुआ, क्या कहा तेरी बीवी ने? अरे यार मुझे तो जाना ही पड़ेगा, कोई नहीं आया है और रात में वो बेचारी अकेली कैसे रहेगी, अब तो मुझे जाना ही पड़ेगा। ठीक है दोस्त, आज तो मैं नहीं रुकूंगा, फिर किसी दिन रुक जाऊंगा, आज तो मुझे जाना ही पड़ेगा। ठीक है? <laughs> ठीक है, जैसी तुम्हारी मर्जी, तुम चले जाओ।
अंकल जी आप तो बड़ी जल्दी आ गए।
अरे बेटा वहाँ मन नहीं लगा तो हमने सोचा घर ही चले जाते हैं, तुम लोग भी अकेले होंगे ना, तो सोचा जल्दी चले आते हैं।
अरे वाह, ये तो बहुत अच्छा हुआ। ठीक है, मैं आपके लिए चाय लेकर आती हूँ।
अरे अंकल जी आप तो बड़ी जल्दी आ गए, आपने तो कहा था दो तीन दिन में आएंगे। अरे बेटा तबीयत ठीक नहीं थी ना, तो सोचा जल्दी चले, और तुम्हें भी तो प्रॉब्लम हो रही होगी ना।
अरे अंकल जी ये लीजिए, मैं आपके लिए चाय बना कर ले आई हूँ।
क्या हुआ, इतना डर क्यों रही हो?
जी आप कब आए? मैंने तो आपको देखा ही नहीं।
हाँ देखोगे कैसे, झूठ बोलने की बीमारी जो लगी है। और अगर मैं दस बजे आ जाता तो क्या चला जाता, तुमने जानबूझ के मुझे बुलाया है ना। बेटा मैं चाय पी चुका हूँ, अब मैं अपने घर जा रहा हूँ, तुम दोनों आराम से बात करो, ठीक है? ठीक है अंकल जी, आप अपने घर चले जाइए।
तुम कभी नहीं सुधरोगी, समझे? आखिर तुमने अपनी बात मनवा ही ली। लो, मैं घर आ गया। चाटो मेरा दिमाग।
घर जल्दी आ जाया करो, देखो यही टाइम है तुम्हारा आने का, और तुम दस बजे न जाने क्यों इतना लेट कर देते हो। मेरा मन नहीं लगता ना घर में।
अरे तुम्हें क्या पता, मैंने अपने दोस्त से आधा दिन एक्सचेंज कर लिया था, वरना मैं तो दस बजे ही आता। तुम्हें क्या पता कि ऑफ़िस में कितना काम रहता है मुझे।
हाँ पता है मुझे तुम्हारा काम। तुम्हारा काम छः बजे ख़त्म हो जाता है और तुम छः बजे के बाद अपने दोस्तों के पास चले जाते हो, समझे? ज़्यादा मुझे बनाओ मत, मैं तुमसे ज़्यादा स्मार्ट और इंटेलिजेंट हूँ।
शादी करने के यही साइड इफ़ेक्ट होते हैं। आदमी अपनी बीवी से झूठ नहीं बोल सकता, भले ही वो अपने परिवार से झूठ बोल ले।